एक कहानी है जो सब्व को सुनानी है चलने वालों के दर्श दोस्तों कभी-कभी हमारे प्यारे स्ट्रिमर इतने भावुक हो जाते हैं कि अपनी भावनाओं को दिखाने के लिए वो अपनी सिंगी का इस्तिमाल करते हैं तो कुछ ऐसी ही भावनाओं को हमने इस वीडियो में पेश किया है तो जी जो पहली भावनाम आपको दिखाने जा रहे हैं इसको देखने के बाद कैरी ने क्या रियक्शन दिया ये आप आगे देखिए तो दोस्तो यलकार का ये इतिहासिक वर्जन सुनने के बाद कैरी के कानों से तो खून निकल गया और उन्हें गहरा सत्मा पहुंचा है ठीक होने की जल्दी कोई उमीड नहीं और लिरिक्स का न कतल कैसे करते हैं न कतल ये टी बोन भाई से अच्छा तो कोई कर ही नहीं सकता अरे भाई ये शरीर का कौन सा ऐसा हिस्सा है जो हमें नहीं पता कल से फिजिलोजी की सारी किताबे पड़ छोड़ी हैं लेकिन ये फलके नहीं मिल रहा भाई अगला सिंगर जो आने वाला है न उसके तो मैं क्या कहूं वह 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 कहीं मैं मर ना जाओं ये यूट्यूब की दुनिया की स्ट्रीमिंग की सिंगिंग दुनिया के बेताज बात्षा हैं चब से इन्होंने गाना शुरू किया है न तब से भारत में रूई की बिक्रीना 60% बढ़ गई है ये वाला इंडियन आडल देखने के बाद रका जोन की चैट में हर किसी की जूबान पे सिर्फ एक ही बात अब इतने भारी भारी सिंगर्स को सुनने के बाद हमारे जीविये भाई कहां रुकने वाले थे उन्होंने दुबारा से एक भारी भरकम कोशिश की लेकिन जीविये के इस सिंगीन ना मुझे इस बंदे के याद दिला दी मेरा भी हो गया आज का तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वो लाइक वाला बटन दबा देना और अगर ऐसे वीडियो और देखने हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना झाल